सब्सक्राइब करें मेरी channel study with Deepa Saini को और इसके साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिसके चलते आप मेरी सभी वीडियोस को देख सकें।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। गाइस, आज की क्लास में मैं आपके सामने कुछ बुक्स और उनके Writers लेके आई हूँ। यानी आज हम पढ़ने वाले हैं पुस्तक और Writers, books and Writers. और ये जो आज की हमारी क्लासेस जो रहने वाली है क्लास, ये आपकी Geography की है। Geography की क्लास है भूगोल की, और इसमें पीजीटी लेवल और नेट लेवल पर जो आपके अलग-अलग बुक्स पूछी जाती हैं, उनके Writers पूछे जाते हैं और कई बार बुक्स के बारे में भी पूछा जाता है, तो उन्हीं सभी को आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही जो स्टूडेंट पीजीटी और नेट कोर्स लेना चाहते हैं तो वो अचीवर्स अकेडमी app ज्वाइन कर सकते हैं निशा शर्मा के साथ, और वहाँ से आप ईजिली अपना Geography का पीजीटी और नेट एग्जाम क्रैक कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। सबसे पहले books and Writers में एक सबसे फेमस बुक आती है प्रिंसिपल्स ऑफ जियोमॉर्फोलॉजी। प्रिंसिपल्स, देखो आज की क्लास में वैसे तो ढेर सारी बुक हैं भूगोल के अंदर, Geography के अंदर, तो हम उन सारी बुक्स को नहीं करेंगे। मैं आज की क्लास में केवल आपको 20 से 30 इंपॉर्टेंट बुक कराऊंगी जो कि हर बार एग्जाम में पूछी जाती हैं, जिनमें से नेट लेवल पर भी आप 2 या 3 क्वेश्चन और Dsssb और जितने भी एग्जाम होते हैं स्टेट वगैरह, ठीक है, Kvs, Nvs, तो उनमें भी पीजीटी लेवल पर 1 या 2 क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो आज की क्लास आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है फॉर पीजीटी और नेट स्टूडेंट के लिए। तो सबसे पहले प्रिंसिपल्स ऑफ जियोमॉर्फोलॉजी यानी भू आकृति के सिद्धांत, तो ये पुस्तक थी प्रोफेसर थॉर्नवेट की। थॉर्नवेट की पुस्तक थी ये the principle of geomorphology. NET के एग्जाम में यहाँ से बार-बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट बुक है the principles of geomorphology. Next आती है innovation, diffusion and spatial process. Innovation, diffusion and spatial process, ये पुस्तक है हैगरस्ट्रैंड की। हैगरस्ट्रैंड महोदय की है ये बुक, ठीक है, इनोवेशन वाली। A theory of migration, migration यानी प्रवास, तो प्रवास से रिलेटेड काफी सिद्धांत ई एस ली महोदय ने दिए थे। तो ली महोदय की migration, a theory of migration यानी प्रवास के सिद्धांत ली महोदय ने दिए थे, तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो। तो ली महोदय की है a theory of migration. Next आती है जनरल टाइपोलॉजी ऑफ माइग्रेशन, तो यानी जनरल सामान्य प्रवास के सामान्य टाइपोलॉजी, तो ये दिए थे भाई पीटरसन और रेवेंस्टन ने, ठीक है, पीटरसन और रेवेंस्टीन महोदय ने दिए थे द टाइपोलॉजी ऑफ माइग्रेशन। ये आपकी माइग्रेशन से रिलेटेड है दोनों की दोनों, a theory of migration and general typology of migration. Next आती है the typothesis of the mobility transition, और ये बुक थी जेलेंस्की महोदय की, और नेट के एग्जाम में बार बार इस बुक को रिपीट करके पूछा जाता है, और Dsssb में भी यहाँ से बुक्स ये पूछी जा चुकी है, तो इसको आप अच्छे तरीके से याद कर लेना, the typothesis of mobility transition, ये बुक है जेलेंस्की महोदय की। नेक्स्ट आता है पृथ्वी का विवरण, हिकेटियस महोदय, famous personality Hecataeus, you know father of geography Hecataeus, ठीक है। फादर ऑफ Geography इरेटास्थनीज नहीं है, फादर ऑफ Geography हिकेटियस है। और हिकेटियस को फादर ऑफ Geography यानी भूगोल का पिता उनकी इस बुक के कारण ही कहा गया था, पृथ्वी का विवरण। तो पृथ्वी के विवरण के कारण ही हिकेटियस महोदय को भूगोल के पिता के रूप में जाना जाता है। तो इस पृथ्वी के विवरण में हिकेटियस महोदय ने पृथ्वी पर जितने भी तत्व पाए जाते हैं उन तत्वों को पूरा डिटेल से और डीपली स्टडी किया था। इसी वजह से ये भूगोल के पिता के नाम से जाने जाने लगे पृथ्वी का विवरण के बाद। तो एग्जाम में सीधा आएगा पृथ्वी का विवरण पुस्तक किसने लिखी, तो हिकेटियस महोदय ने। भूगोल के पिता कौन है, अगर ऑप्शन में हिकेटियस है और इरेटास्थनीज है तब आप हिकेटियस को टिक करोगे। अगर ऑप्शन में हिके-, हिकेटियस नहीं है, केवल एरेटास्थनीज है, तब आप एरेटास्थनीज को टिक कर दोगे, ठीक है। क्योंकि कई बुक्स में अभी भी मेंशन है कि इरेटास्थनीज भूगोल के पिता है, बट भूगोल के पिता हिकेटियस है, नॉट एरेटास्थनीज। नेक्स्ट आता है अरस्तु। अरस्तु जो कि सिकंदर के टीचर भी थे, शिक्षक भी थे, गुरु भी थे सिकंदर महान के। तो अरस्तु की फेमस बुक थी मीट्रियोलॉजिका। मीट्रियोलॉजिका बुक भूगोल की थी, अरस्तु की फेमस बुक थी और भूगोल में इन्होंने काफ़ी वर्क किया था और सिकंदर महान के ये गुरु माने जाते हैं अरस्तु महोदय। नेक्स्ट आता है इरेटास्थनीज, द ग्रेट पर्सनैलिटी। भूगोल के अंदर इन्होंने बहुत सारे काम किए। यहाँ पर हम केवल बुक पढ़ रहे हैं तो मैं केवल बुक से रिलेटेड बात करूंगी, मैं ये नहीं बताऊंगी इरेटास्थनीज ने पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव भी बताया, क्योंकि जब हम एक एक विद्वान को पूरा डिटेल से अलग-अलग क्लासेस में पढ़ेंगे ना, तब हम इन सारी चीज़ों को कवर अप करेंगे कि भाई इसने पृथ्वी की परिधि की गणना की, बिल्कुल ठीक परिधि बताई नियर अबाउट, इसने पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव बताया, Geography शब्द का यूज सबसे पहले इरेटास्थनीज ने किया, इसीलिए फादर ऑफ Geography वर्ड, ठीक है, यानी Geography शब्द के पिता कहे जाते हैं इरेटास्थनीज। Geography शब्द के पिता के कहे जाते हैं इरेटास्थनीज, बट Geography के पिता हिकेटियस, Geography शब्द के पिता इरेटास्थनीज। इनकी फेमस बुक थी ज्योग्राफिया, ठीक है, इनकी फेमस बुक क्या थी, ज्योग्राफिया, ठीक है, जिसमें इन्होंने सबसे पहली बार Geography शब्द का यूज किया था। इससे पहले Geography को किसके नाम से जाना जाता था, भूगोल, यानी भूमि गोल है, बट Geography शब्द कौन लाए, इरेटास्थनीज महोदय ही लेकर आए थे भूगोल के अंदर। तो यहाँ पर ये आपको आठ बुक्स मैंने कराई। प्रिंसिपल्स ऑफ जियोमॉर्फोलॉजी थॉर्नवेट महोदय की, innovation diffusion and spatial process Hagerstrand की, a theory of migration E S Lee महोदय की, general typology of migration W Peterson की और रेवेनस्टीन महोदय की, The typothesis of mobility transition, ये है जेलिंस्की महोदय की। पृथ्वी का विवरण, ये आपकी हिकेटियस महोदय की। अरस्तु मीट्रियोलॉजिका, ये आपकी बहुत बार पूछी गई है, मीट्रियोलॉजिका ये मोस्ट इंपोर्टेंट बुक है। ये एग्जाम नेट के एग्जाम में चार पांच बार और Dsssb में भी एक यहाँ से पूछा जा चुका है क्वेश्चन। इरेटास्थनीज जियोग्राफिका। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गई बुक्स। आगे चलते हैं, आगे आती है हमारी स्ट्रैबो की बुक्स। स्ट्रैबो की बुक आती है। स्ट्रैबो जो कि एक ग्रेट पर्सनैलिटी था, उसने भी काफ़ी वर्क किया था। नेक्स्ट आते हैं हमारे स्ट्रैबो महोदय। जो स्ट्रैबो महोदय थे, इनकी फेमस बुक थी ज्योग्राफिका। स्ट्रैबो महोदय की ज्योग्राफिका फेमस बुक थी और जो ये ज्योग्राफिका बुक थी ये सत्रह भागों में बटी हुई थी, तो सत्रह खंडों में बटी हुई थी। तो एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि निम्न में से कौन सी बुक सत्रह खंडों में बटी थी, तो आपको ऑप्शन में ज्योग्राफिका भी मिलेगी। देखो इरेटास्थनीज ने ज्योग्राफिपिया, ठीक है, ज्योग्राफिया, और आपकी स्ट्रैबो की ज्योग्राफिका, तो दोनों बुक्स अलग अलग है, पजल मत होना। नेक्स्ट आती है टोलेमी महोदय की। टोलेमी महोदय की थी guide of geography. Guide of geography Ptolemy महोदय की बुक थी और टोलेमी महोदय की जो ये गाइड ऑफ Geography थी ये आठ भागों में बटी हुई थी। आठ भागों में इसको बांटा था टोलेमी महोदय ने। आठ, यानी इनके ये पार्ट्स होते थे और इन पार्ट्स में एक बुक में एक पार्ट्स में किसी एक फीचर्स का वर्णन कर दिया, सेकंड में अलग फीचर का, थर्ड में अलग फीचर का, इस तरीके की चीज़ें होती थी। इबन हाकल, इसकी जो ये बुक है ना भाई, for Kvs and NET most important, हद से ज़्यादा बार यहाँ पर क्वेश्चन रिपीट होते आए हैं। A book of route and rims, तो ये जो बुक थी इबन हाकन की थी। एक बात और, स्ट्रैबो और टोलमी ये जो दोनों के दोनों विद्वान थे Geography के, ये रोमन भूगोलवेत्ता थे, रोमन रोमन भूगोलवेत्ता थे। इबन हाकल ये आपके अरब भूगोलवेत्ता थे, अरब यानी जो ये, अ, मध्य पूर्व के देश नहीं है, जो सऊदी अरब, ईरान, इराक, तो उस साइड के, तो ये अरब भूगोलवेत्ता थे। नेक्स्ट आता है अल ब्रूनी, रसीकट अल हिंद, ये इनकी फेमस बुक थी अल ब्रूनी की, और इसमें इन्होंने हिंद, हिंद यानी हिंदुस्तान का भी विवरण किया है, तो इनकी इसी वजह से अल ब्रूनी की ये बुक काफ़ी फेमस हुई, रशीकट अल हिंद। अल ब्रूनी ये भी एक अरब भूगोलवेत्ता थे। नेक्स्ट आता है Ibn Battuta. Ibn Battuta Rihla is most most important book, और ये रेहलान वाला हर एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है कि रेहलान किसकी बुक है या इबन बतूता की प्रसिद्ध बुक का नाम बताइए। ऑप्शन में आपको रेहलान लिखा हुआ मिलेगा।
नेक्स्ट आता है इबन खलदून। तो देखो इबन हाकल, अल बरूनी, इबन बतूता और इबन खलदून, यहाँ तक आपके जो भूगोलवेता पढ़ेंगे ये चारों के चारों अरब भूगोलवेता है। नाम से ही पता चल रहा है ना कि थोड़े मुस्लिम से नेम है, Ibn Hawqal, Al Biruni, Ibn Battuta, Ibn Khaldun. Ibn Khaldun की जो फेमस बुक थी मुकदमी शाह थी। देखो नाम से तो ऐसा लग रहा है कि मुकदमा चलाओ किसी चीज़ में, पर ऐसा नहीं है, Geography की बुक थी ये भी। तो इबन खलदून की मुकदमी शाह। वैसे इन एक एक Writers की मैंने आपको एक एक इंपॉर्टेंट बुक कराई है, वैसे ही इनकी एक एक Writers की पा-, चार चार पाँच पाँच आठ आठ बुक्स हैं, उनमें से मैंने आपको मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली कराई है। तो इतनी बुक्स अगर आप पीजीटी और नेट का एग्जाम देने जा रहे हो तो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है मार्को पोलो महोदय। मार्को पोलो महोदय जो कि एक यात्री थे, एक ट्रैवल ज़्यादा करते थे, ये घूमते फिरते ज़्यादा थे। तो मार्को पोलो, इनकी बुक्स का नाम भी कुछ इसी तरीके से है, the million travels of Marco Polo. Marco Polo की यात्राओं से संबंधित इनकी बुक थी ये, और भूमध्य सागर से प्रशांत महासागर तक की यात्रा करने वाले पहले व्यक्ति थे मार्को पोलो महोदय। नेक्स्ट आता है Magellan, Magellan, Magellan peaceful sea. Peaceful sea ये भी बहुत बार पूछी गई है भाई, पीसफुल सी। तो मैगलन की थी पीसफुल सी, ठीक है, शांत सागर ऐसे याद कर सकते हो, पीसफुल सी मैगलन। हम्बोल्ट, हम्बोल्ट और कार्ल रिटर, ये दोनों फेमस पर्सनैलिटी थे। इन दोनों को हम थोड़ा सा अलग से, अ, डिफाइन करेंगे। हम्बोल्ट और कार्ल रिटर दोनों की बुक्स की भी आपस में काफ़ी तुलना की जाती थी, और दोनों की भी। आ, अगर आपने पीजीटी में अपनी Geography अच्छी तरीके से पढ़ी है तब आपने वहाँ पर देखा भी होगा हम्बोल्ट और कार्ल रिटर के आपस में तुलना भी की जाती थी। तो ए हम्बोल्ट, हम्बोल्ट महोदय की फेमस बुक थी कॉस्मोस, कॉस्मोस। और कार्ल रिटर, कार्ल रिटर की फेमस बुक क्या थी भाई? आर्ड कुंडे, आर्ड कुंडे, ठीक है, ये इन दोनों की फेमस बुक थी, हम्बोल्ट की कॉस्मोस और कार्ल रिटर की आर्ड कुंडे, आर्ड कुंडे। इन दोनों में है ना काफ़ी तुलना भी यानी कंपैरिजन भी किया जाता था। तो जो हम्बोल्ट के कॉस्मोस थी, तो सबसे पहले ये कितने भागों में बटी हुई थी? पांच भागों में, ठीक है। हम्बोल्ट की जो कॉस्मोस, तो कॉस्मोस सीधा क्वेश्चन आएगा या तो कॉस्मोस किसकी बुक है? हम्बोल्ट महोदय की। तो कितने भागों में बटी हुई है? पांच भागों में बटी हुई है। जो हम्बोल्ट महोदय थे इन्होंने फिजिकल Geography में और बायोलॉजिकल Geography में बहुत ज़्यादा काम किया था, इसीलिए फिजिकल और बायोलॉजिकल Geography के पिता भी कहे जाते हैं हम्बोल्ट महोदय। फिजिकल और बायोलॉजिकल Geography के अंदर इन्होंने बहुत सारा काम किया था, ठीक है। और इनका जो ये ग्रंथ था ना कॉस्मोस, इस कॉस्मोस को क्रमबद्ध भूगोल का, क्रमबद्ध क्रमबद्ध भूगोल यानी सिस्टमैटिक Geography, क्रमबद्ध भूगोल का शास्त्रीय ग्रंथ भी कहा जाता है। क्रमबद्ध भूगोल का शास्त्रीय ग्रंथ भी कहा जाता है कॉस्मोस को। हम्बोल्ट महोदय की जो कॉस्मोस थी पांच खंड में, पांच पार्ट में डिवाइड थी। हम्बोल्ट महोदय फिजिकल Geography और बायोलॉजिकल Geography के फादर भी कहे जाते हैं और क्रमबद्ध भूगोल का शास्त्रीय ग्रंथ माना जाता है इनकी कॉस्मोस बुक, जो कि एक फेमस बुक थी, एक क्रांति लाने वाली बुक थी भूगोल के अंदर। नेक्स्ट आती है आर्डकुंडे। आर्डकुंडे जो कार्ल रिटर की फेमस बुक थी, ये 19 भागों में बटी हुई थी, 19 खंडों में बटी हुई थी, ठीक है। और कार्ल रिटर महोदय ने आर्डकुंडे बुक का सब टाइटल भी रखा और वो सब टाइटल क्या था? तुलनात्मक भूगोल। इसका सब टाइटल भी रखा गया तुलनात्मक भूगोल, तुलनात्मक भूगोल। ये थोड़ा मैं डिटेल से इसलिए करा रही हूँ क्योंकि इन दोनों बुक से एग्जाम में क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो आर्डकुंडे जो बुक थी तुलनात्मक भूगोल, इसके अंदर दो महाद्वीपों का ज़्यादा विवरण किया गया था, एशिया और अफ्रीका। एशिया और अफ्रीका महाद्वीपों का ज़्यादा विवरण किया गया था कार्ल रिटर की आर्डकुंडे में। हम्बोल्ट हमेशा घूमने वाले व्यक्ति थे, यानी घूम फिर कर रिसर्च करने वाले व्यक्ति थे। कार्ल रिटर एक आराम कुर्सी के विद्वान थे, यानी कुर्सी पर बैठे बैठे ही ये वर्क करते थे, तो इन्हें आराम कुर्सी का भूगोलवेत्ता कहा जाता है कार्ल रिटर को, ठीक है। तो ये थे आपके हम्बोल्ट महोदय और कार्ल रिटर और इनकी दो फेमस फेमस बुक्स, तो इतना आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं हमारे हम्बोल्ट और कार्ल रिटर के बाद वेरेनियस। वेरेनियस कहते हैं भूगोल में अगर फूट, जैसे अंग्रेजों ने हम में फूट डाली और शासन किया, इसी तरह भूगोल में फूट डालने का पूरा श्रेय वेरेनियस को जाता है। इनकी भी एक फेमस बुक थी सामान्य भूगोल, जनरल Geography, सामान्य भूगोल। सामान्य भूगोल इनकी फेमस बुक थी वेरेनियस की, ठीक है। तो वेरेनियस याद रखना, तो वेरेनियस सामान्य भूगोल, बिल्कुल ये एग्जाम में आती है वेरेनियस के सामान्य भूगोल, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये तीनों ही मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं हमारे फेमस फेमस बहुत ही ज़्यादा Geography में वर्क करने वाले रेटजेल महोदय। रेटजेल महोदय, ये जो रेट, रेटजेल महोदय हैं, इन्हें मानव भूगोल के पिता भी कहते हैं और इनकी फेमस बुक थी एंथ्रोपोजियोग्राफी। एंथ्रोपोजियोग्राफी, ओके। तो ये जो रेटजेल थे मानव भूगोल के पिता भी कहे जाते हैं। इनकी जो एंथ्रोपोजोग्राफी बुक थी, मोस्ट इंपोर्टेंट है, एग्जाम में बार बार पूछी जाती है। इसके टू पार्ट थे, टू टू पार्ट थे। एक पार्ट में नियतिवादी विचारधारा थी। कौन सी विचारधारा थी भाई? नियतिवादी। नियतिवादी यानी सब कुछ नेचर है, मनुष्य का कोई रोल नहीं है, मनुष्य पर हावी है नेचर, नियतिवादी विचारधारा ये कहती है। सेकंड जो इसका पार्ट था वो मानव केंद्रित विचारधारा से रिलेटेड था। मानव केंद्रित विचारधारा यानी मनुष्य चाहे तो वो नेचर में बदलाव कर सकता है, अपने आप को नेचर से बचा सकता है। तो ये जो रैटजेल महोदय की एंथ्रोपोजोग्राफी थी ये उनकी दो पार्ट्स में बटी हुई थी, नियतिवादी और मानव केंद्रित विचारधारा। और मानव केंद्रित विचारधारा की वजह से ही रैटजेल महोदय को मानव भूगोल के पिता के रूप में भी जाना जा गया है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बुक ये चारों Writers की मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आपको अगर Geography के स्टूडेंट हो, पीजीटी नेट दे रहे हो, तो ये चीज़ें तो आपको आ-, कम से कम पता होनी ही चाहिए। Humboldt Cosmos, Carl Ritter Erdkunde, Varenius सामान्य भूगोल और रैटजेल की एंथ्रोपोजोग्राफी। नेक्स्ट आते हैं ऑस्कर पेश्चल महोदय। ऑस्कर पेश्चल महोदय, इनकी फेमस बुक थी भाई दास असलैंड। दास असलैंड इनकी फेमस बुक थी जो कि आपकी नेट में भी बहुत पूछी जाती है। उसके अलावा the races of mankind is also most important book of Oscar Peschel. ठीक है, तो the races of Mankind, तो ये भी यानी रेसिस यानी प्रजाति, मनुष्य में अलग-अलग प्रकार की प्रजाति, तो इस ये भी बुक इन्हीं की थी, पेश्चल महोदय की। नेक्स्ट आता है Vidal de la Blache. Vidal de la Blache France के अंदर भूगोल के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा काम किया था इन्होंने, इसीलिए फ्रांस में इसे भूगोल का पिता भी माना जाता है। फ्रांस के अंदर भूगोल के पिता के नाम से भी जाने जाते हैं विडाल डी ला ब्लास। फ्रांस का भूगोल एक तो इनकी फेमस बुक थी, सेकंड थी मानव भूगोल के सिद्धांत। ठीक है, फ्रांस का भूगोल, इसीलिए इन्हें फ्रांस में भूगोल के पिता के नाम से भी जाना जाता है, और मानव भूगोल के सिद्धांत। नेक्स्ट आते हैं Jean Bruns. Vidal de la Blache के स्टूडेंट थे जीन ब्रून्स। ठीक है, स्टूडेंट थे भाई, इनके शिष्य थे जीन ब्रून्स। मानव भूगोल, देखो इन दोनों में पजल मत होना, मानव भूगोल के सिद्धांत थी ब्लास की और जीन ब्रून्स की थी खाली मानव भूगोल। ठीक है, और फ्रांस का मानव भूगोल थी जीन ब्रून्स की, फ्रांस का खाली भूगोल थी विडाल डी ला ब्लास की। तो दोनों में पजल मत होना, दोनों ही फ्रांस के थे, दोनों ही फ्रांस के थे, पर फ्रांस में भूगोल के पिता विडाल डी ला ब्लास कहे जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं अल्बर्ट रिमान-, डिमांजियन। अल्बर्ट डिमांजियन, डिमांजियन की फेमस बुक थी ला पिकार्डी, और ये ला पिकार्डी जो इनकी बुक थी ये नेट के एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है। तो ला पिकार्डी बुक डिमांजियन की बुक थी, ला पिकार्डी।
नेक्स्ट आता है एलिसी रेकलस। एलिसी रेकलस, रेकलस की थी ला टेरी। देखो दोनों में ला ला है, तो डिमांजियन में पिकार्डी है और रेकलस वाली में टेरी है, ठीक है। और इनकी ला टेरी बुक की वजह से ही रेकलस महोदय को फ्रांस का रीटर भी कहते हैं। रेकलस महोदय को फ्रांस का रीटर, रीटर कौन? कार्ले रीटर। कार्ले रीटर से तुलना की जाती है फ्रांस में रेकलस महोदय की। कार्ले रीटर आर्ड कुंडे जिसकी बुक थी, जो मैंने अभी अभी आपको कराया है। नेक्स्ट आते हैं मैकेंडर महोदय, जो कि एक अमेरिकी थे। इनकी थी डेमोक्रेटिक आइडियल्स एंड रियलिटी, और इनका एक सिद्धांत भी था जो कि बहुत फेमस है नेट में, और वो था भाई सिद्धांत हृदय स्थल सिद्धांत, जो कि पीजीटी में भी आजकल पूछे जाने लगा है। हृदय स्थल सिद्धांत इनका एक फेमस थ्योरी थी मैकेंडर महोदय की, जो कि, अ, अ, जो पूर्व पर शासन करेगा वो यूरोप पर शासन करेगा, हृदय में शासन करेगा, इस तरीके से लाइनें थी उनकी फेमस, अ, सिद्धांत की। इसके साथ साथ इनकी एक और फेमस बुक थी इतिहास की भौगोलिक दूरी, इतिहास की भौगोलिक धुरी, इतिहास की भौगोलिक धुरी, ठीक है, ये भी मैकेंडर महोदय की ही फेमस बुक थी। तो ये एक अमेरिकी थे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पढ़ा ओस्कर पेस्चल महोदय की, ब्लास की टू बुक्स, ब्रून्स की भी टू बुक्स की, डिमांजियन की एक ही पढ़ी है ला पिकार्डी, रेकलस की भी हमने एक ही करी है ला टेरी, और मैकेंडर की democratic ideals and reality and इतिहास की भौगोलिक धुरी। अब इसके बाद नेक्स्ट आते हैं हमारे, नेक्स्ट आती है इसमें मॉरिस डेविस महोदय की। मॉरिस डेविस जो कि डेविस आपने सबने पढ़ा हुआ भी है, डेविस का अपरदन चक्र Geography के अंदर बहुत सारा वर्क किया था डेविस महोदय ने। तो इनकी फेमस बुक है एसेस इन जियोमॉर्फोलॉजी। तो भू आकृतिक विज्ञान में क्रांति लाने वाले के फेमस विद्वान थे मॉरिस डेविस जी, ठीक है। इनकी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज बुक भी आई थी, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, इसे भी कर लेना भाई, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। और ओरिजिन ऑफ ये जो बुक आई थी इनकी, ये 1859 में आई थी। 18 ये पूछी जाती है कब आई थी, 1859 में, इसको भी राइट डाउन कर लेना। उसके अलावा कोरल रीफ प्रॉब्लम, यानी कोरल रीफ जो आपके, आ, ये समुद्र के अंदर जो कोरल रीफ होते हैं ना, उनसे रिलेटेड जो भी समस्याएं होती है, इस पर भी इनकी एक बुक थी कोरल रीफ प्रॉब्लम के नाम से। तो ये तीनों ही बुक किसकी थी, डेविस महोदय की, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है और एग्जाम में आती है। और ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जरूर याद कर लेना। नेक्स्ट आती है Churchill Semple. Churchill Semple, Ellen Churchill Semple, ये रेटजेल की स्टूडेंट थी। किसकी? रेटजेल की। रेटजेल की स्टूडेंट थी। इसकी फेमस बुक थी एक तो, क्योंकि ये अमेरिकन थी तो American history in its geographic conditions, American history in its geographic conditions. Second book है इसकी इन्फ्लुएंसेस ऑफ जियोग्राफिक कंडीशन, यानी जो जियोग्राफिक जो कंडीशंस है उसके प्रभाव। तो ये किसकी शिष्या थी? डेविस महोदय की। और ये दोनों इसी की फेमस बुक थी, तो दोनों ही बुक एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो इन दोनों बुक को आप अच्छी तरीके से राइट डाउन कर लेना और रीड कर लेना। नेक्स्ट आती है हार्टसन महोदय। हार्टसन महोदय की थी perspective in the nature of geography. तो ऐसे याद कर सकते हो, नेचर ऑफ Geography कहीं देखने को मिले तो आंख बंद करके हार्टसन पर टिक कर देना। इनकी नेक्स्ट बुक भी यही थी, द नेचर ऑफ Geography. तो the perspective of nature of Geography या फिर the nature of Geography, nature of Geography देखने को मिले सीधा इस पर टिक मारना है। नेक्स्ट आता है ग्रिफिथ टेलर। आप सबको पता है नवनिश्चयवाद, नवनियतिवाद से रिलेटेड थे ग्रिफिथ टेलर महोदय। प्रजातीय भूगोल इनकी फेमस बुक थी, ठीक है, जिसमें भूगोल की विभिन्न जातियों का विवरण किया था। उसके अलावा ग्रिफिथ टेलर रुको और जाओ सिद्धांत भी इन्हीं का था, और भू शांति विचारधारा पर भी इन्होंने ही बल दिया था ग्रिफिथ टेलर महोदय ने। क्लाइमोग्राफ, हीदरग्राफ बहुतों की रचना की थी, बहुत सारा वर्क किया था इन्होंने Geography के अंदर। भाई यहाँ पे मैं केवल आपको बुक करा रही हूँ, इसलिए बहुत थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। इन शॉर्ट, अगर आप पूरा डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो आप कोर्स पेड ले सकते हो। Paid course लेने के बाद आपको एक एक चीज़ डिटेल में मिलेगी बिल्कुल, और आप ये बिल्कुल नहीं होगा कि आपका एक भी क्वेश्चन छूट जाए, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो। अब तो Dsssb आया हुआ है, तो आप कोई भी एग्जाम दे लो, आपके सारे एग्जाम इजीली क्रैक हो जाएंगे, पीजीटी का भी और नेट का भी। नेक्स्ट आती है सावर, सॉरी बैरोज रह गया। बैरोज, इससे एक ही क्वेश्चन बनता है, मानव और पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजिकल सिस्टम, मनुष्य को इकोलॉजिकल सिस्टम से जोड़ने वाला था बैरोज, ठीक है। Geography एज ह्यूमन इकोलॉजी, तो इकोलॉजी से रिलेटेड जियो में कोई कुछ भी आए, बुक से रिलेटेड इकोलॉजी, तो आप सीधा टिक करोगे बैरोज महोदय को, ठीक है। तो मानव पारिस्थितिकी संबंध के बारे में भी बैरोज महोदय ने ही पूरा डिटेल से वर्णन किया था। नेक्स्ट आता है सावर महोदय। Sauer the morphology of landscape, the morphology of landscape, उसके अलावा कल्चरल Geography, कल्चरल Geography यानी सांस्कृतिक दृश्य भूमि शब्द या सांस्कृतिक शब्द अगर जियो में बात करें तो यूज करने वाले सावर महोदय थे। आप ऐसे याद कर सकते हो, सै से सावर, सै से सांस्कृतिक, ठीक है, दोनों साथ साथ से हैं। तो आज की क्लास में, आज की वीडियो में आपने बहुत सारी बुक्स पढ़ ली है, फिर भी बहुत सारी रहती हैं, तो एक ही वीडियो में ये सारी कवरअप नहीं हो पाएंगी। तो फिर से मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। मैं आपको एक बार फिर से कहना चाहूँगी, जो स्टूडेंट Dsssb, Kvs, Nvs उसकी तैयारी करना चाहता है, नेट की तैयारी करना चाहता है, तो अचीवर्स अकेडमी ऐप पर ज्वाइन करें और वहाँ से आप Paid course ले सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा भाई आपसे एक और गुजारिश है, मेरा भी एक छोटा सा चैनल है Study With Deepa Saini, तो इसको भी अपना प्यार ज़रूर देना, Study With Deepa Saini। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। वहाँ पर आपको पीजीटी, टीजीटी, Geography से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो, इकोलॉजी, इकोलॉजी से रिलेटेड, इन्वायरमेंट से रिलेटेड, हिस्ट्री, पॉलिटिकल से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो देखने को मिलेंगी। तो मेरे चैनल पर भी एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा और वीडियोस देखने। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day. Okay.
Thanks for watching my video.